आशिर्वाद प्रत्य दिन रात को साढ़े आठ बजे सोने से पहले की प्रार्थना और आशेश आशिर्वाद आईए मेरे भाई और बेनू आज के संपून दिन के लिए प्रभु को धन्यवाद देते हुए अच्छी और सुरक्षा पून नेंदी के लिए हम प्रभु से प्रार्थना करें आखे मन कीजिए देयालू पिता भले बुरे की पिता हमारे प्रभी येश्व की पिता हमारे स्वर की पिता अब्बा हम तुझे धन्यवाद देते हैं जीवन के वरदान के लिए एक-एक सांस के लिए धन्यवाद देते हैं पिता स्तौत्र उंचास वाके नौमी तेरे वच्छन में लिखा हुआ है प्राणों का गूल इतना उंचा है कि किसी के पास परियाप्त धन नहीं है एक-एक सांस कितना महतपून है पिता तुने हमें जीवन प्रदान किया तुने हमें शक्ति प्रदान की काम करने की शक्ति प्रदान की आज के संपून दिन के लिए हम तुझे दन्यवाद देते हैं एक एक सांस के लिए हम तुझे दन्यवाद देते हैं जो हमारे प्रती तेरे प्रेम का चिन है उत्पति ग्रंद के अध्याई दो में हम पढ़ते हैं कि तुने आदम को बनाया और उसके नथनों में प्राणवाई फूखा आज संपूर्ण दिन तु हमारे नथनों में मांगते हैं हम इस समय स्विकार करते हैं कि हम पापी हैं हम तेरे वर्दान के योग्ये नहीं हैं हम अयोग्ये हैं स्विकार करते हैं पिता ये पिता तेरे वच्छन में लिखा हुआ है एजेकिल नभी के ग्रंद के अध्याई 36 वागी 25 में मैं तुम पर पवित्र जल और तुम्हारे सारे देवदूशन से तुम्हें शुद्ध करूंगा करना पिता करना तेरे पुत्र येसु के नाम पर पवित्रात्मा के द्वारा पवित्र जल हम पर छरकाना पिता हमने पाप किया है पवित्रता के विरुत पाप किया है हमने असलिलता को महत्त दिया है हम व पातों के लिए हम तुछ से च्छमा याचना करते हैं ये पिता हमने अपने वच्छनों की द्वारा अपने कारियों की द्वारा दोसनों को दुख दिया है पीड़ा दी है अपने परिवार के सदस्यों को दुख दिया है अम तुछ से च्छमा याचना करते हैं पाप के बंद किसी बात की चिंता मत करो तुने का चिंता करने से कौन अपने आई को पल भर भी बढ़ा सकता है हां पिता हम अपनी सारी चिंताओं को तेरे हाथ में समर्पित करते हैं परिवार की चिंता बच्चों की चिंता कामकाज की चिंता द्यालू पिता हमारी सारी चिंताओं को अपन हाथों में उठा लेना हम पर दया करना हमें सोतंद्र करना हमें अच्छी नीन प्रदान करना हमें सम्रक्षन देना पिता तेरे दोतों को बेज कर हमें सम्रक्षन देना हमारे परिवार को सम्रक्षन देना हमारे घर को आशिर्वात देना सम्रेक्षन देना घर के कोने को सम्रेक्षन देना तेरे लाखों दोतों को बेच कर चारों और से हमारे परिवार को घर को घेर लेना पिता अर प्रकार की विपत्ती से हमें बचा के रखना शैतान की हर प्रकार की खत्रे से हमें बचा के रखना हर तरह की विपत्ती से हमें बचा के रखना पिता तेरे वच्छन में लिखा हुआ है स्तोतर एकान वेवा के चार में वह अपने पंक पहला कर तुम्हें ढख लेता है तुम्हें उसके पैरों के नीचे शरण स्थान मिलता है हाँ पिता आज रात को हमें इस बात का इसास हो कि तेरा सम्रेक्षन में प्राप्त है यह पिता हमें अच्छी नेंद प्रदान करना उत्पत्ति ग्रंद के अध्याई 28 में हम पढ़ते हैं कि बेथल में याकूब रात को सो रहा था उस नेंद के दवरान तूने स्वर्गों को खोल कर उसे दिखाया तूने स्वर्ग दोतों को दिखाया आज रात हमारे लिए एक आध्यात्मिक रात हो शांतिकी रात हो आज हमें अच्छे-च्छे सपने मिले अमारे ठकेवे शरीर को फिर तू उजा से भर देना हमें पूरी तरह से एक नए जीवन के लिए नए दिन के लिए तियार करना पिता अपने सिर्जुकाएं मेरे भाई और बेनों द्यालू पिता मेरे भाई बेनों पर दिया करना उनके सारे पापों को ठ्षमा करना उनके समर्पन को ग्रहन करना उनके जीवन को सम्रक्षन प्रदान करना तेरे पुत्र येशु के नाम पर पवित्रात्मा के द्वारा उने अच्छी नीन प्रदान करना एक नए दिन के लिए तियार करना अमारी प्रार्तन को ग्रहन कर आमेन